हलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चनल चैंपियन जयत पर मैं हूँ आपका दोस्त तुम्हों मज़ेर और दोस्तों आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं exercise 3.2 बट दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा basic वाला वीड देखे हैं तो उसको जरूर देख लीजिए वरना यह सब जो मैं बताने जा रहा हूं यह आप लोगों को उतना प्रॉपरली नहीं समझ में आगा 10 मिनट का वीडियो है आप उसको 1.5 में 7 मिनट में देख सकते हैं चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो आज हम लोग इसको हम फाइंड कर सकें जैसे साइन 690 अच्छा साइन 690 को मैं कैसा लिख सकता हूं बिल्कुल लिख सकता हूं क्योंकि एड करने पर यह आएगा और फिर इसके बाद हम लोग जानतें कि 360 प्लस ठीटा जो होता है वो उसी के एक्क्वल होता है ठीक है साइन 360 प्लस ठीटा इस इक्वल टू साइन ठीटा ठीक है प्रॉपर्टी आपको हर एक में डालनी है आगे बढ़ते हैं अब साइन 330 को मैं ऐसा लिख सकता हूं 360 माइनस 30 क्योंकि 330 के तो वाइलू हम लोगों को मालूम नहीं तो ऐसा हम लोग आरेंज करते जाएंगे फिर फाइनली अंसर आ जा होगे माइनस 30 की वैलू माइनस वापान टू वन अपान टू होती है बट यह वाला माइनस वहाँ पे लग गया तो साइन 690 की वैलू क्या है माइनस 1 अपान 2 टीक है इसको आप लोग चाहों तो ग्राफिकली भी सॉल्व कर सकते हो जैसा मतलब हम लोग ग्राफ बनाते देन ऐसा इस तरीके से तो यह आप लोगों का यहाँ पे आएगा फॉर्थ कॉड्रेंट में 30,60,90 से भी फाइंड कर सकते हो बट हमारे पास फॉर्मूल है तो उसकी जरूरत क्या है ठीक है और यहाँ पे आप लोगों को लिखना है that is sin 360 minus theta is equal to minus sin theta चलो अगला question दिखते है अगल sin 495 को अक्सर कोशिश करो कि 360 plus लिखो क्योंकि यह ऐसा एक value है 360 plus लिखोगे तो value में ना minus की जंजट है ना changing की जंजट है same to same आ जाएगा तो अगर मैं इसको 360 से plus करके लिखो तो sin 360 plus 135 लिखना होगा है ना plus करेंगे तो 495 के equal आ जाएगा अब sin 360 plus theta किसके equal होते है sin theta के sin 135 रहेगा और साथी में आप लोग करके property जरूर डालें कि sin 360 plus theta is equal to sin theta चलो यह हो गया फिर sin 135 को मुझे दोबारा change करना है sin 135 को मैं कोई बड़ी value नहीं हाँ 180 से लिख सकता हूँ तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ sin 90 plus 45 या फिर आप लोग इसको ऐसा भी लिख सकते है sin 180 minus 45 तो sin 90 plus 45 है ठीक है इसको 180 minus 45 भी लिख सकते हो तो 90 है ठीक है मतलब यहाँ पे value change होगी और साती में plus theta है तो 90 plus theta पे क्या होता है sin 90 plus theta होता है वो convert हो जाता है cos 45 में हम लोग जानते है pi by 2 plus theta वाले में जो sin pi by 2 plus theta होता है वो equal हो जाते है cos 45 के और यहाँ पे 90 है ठीक है 90 plus 45 135 यह सिकंड काडरेंट में आते हैं कॉर्टरन में साइन पॉजिटिव रहते है तो यह पॉजिटिव रहेगा और कॉस्ट 145 की वैलू 1 अपॉन रूट टू और हम लोग साथी में यह जानते हैं कि 135 को मैं ऐसा भी एक सकता हूँ सबस्क्राइब करें टोट भी आपका आपका इंसरएं लोग करता हैं कि आपको जमता है इसको करने लोग करते हैं बचे गुए रिखेंस त्री ठीक में कि भी करते हूँ थे स्ट्री नरी Ein फिर हम लोग जानते कि cos 360 minus theta जो होता है, वो cos theta के equal होता है, तीक है, तो यहाँ पे cos 45 आ जाएगा, और cos 45 की value तो हम लोग जानते, one upon root 2, answer खतम, और यहाँ पे लिख दो that is cos 360 minus theta is equal to होता है, cos theta, चलो, cos 600 को मैं कैसे लिख सकता हूँ, इसको cos 600 को 360 plus 240 लिख सकता हूँ, ठीक है, और फिर उसके बाद हम लोग जानते है, cos 360 plus theta, cos theta के equal होगा, तो cos 240 आ जाएगा, and after that 240 को मैं ऐसा लिख सकता हूँ, cos 360 minus 120, ठीक है, फिर cos 360 minus theta क्या होता है, यह fourth quadrant में तो cos positive रहने वाल है, तो यह cos 120 आ जाएगा, फिर cos 120 को मैं cos 90 plus 30 लिख सकता हूँ, बिलकुल लिख सकता हूँ, तो cos 90 plus 30 किसके equal होता है, cos 90 plus theta, यहाँ पे देखो 90 है, तो cos से sine में convert होगा, और स sin है, वो नहीं change होगी, और cos है, तो cos का यहाँ पे minus आजएगा, minus sin 30, और minus में value आजएगी, minus 1 upon 2, ठीक है, और साथी में आप लोग यहाँ पे यह सब डाल दीजिए, कि minus sin 30 is equal to minus 1 upon 2, आप लोग चाहें तो इसको एक और तरीके से कर सकते हो, cos 720 minus 120, तो आप लोग डारेक्ली य यहाँ पे ऐसा solve कर सकते हो, इसको पर लोग करते हैं फिफ्त और सिक्स्त, आइए गास फिफ्त और सिक्स्त तो solve करते हैं, फिफ्त में बोला है 10 225, तो 10 225 को मैं यह सा लिख सकता हूं, 10 180 प्लस 45, बिल्कुल लिख सकता हूं, और 180 प्लस 45 कर देंगे, तो यह थर्ड कॉडर या फिर 10 180 प्लस ठीटा जैसा भी लिखना चाहोगा, डारेक्ली अंसर आ गया देखो, ठीक है आपको बस वो टेबल याद रहना चीए, आप लोग फटा फट अंसर बोलोगे, एक बार में नहीं होगा, बट बार बार प्रैक्टिस करोगे तो हो जाएगा, 10 माइनस ठीटा, फिर 330 को ऐसा लिख दो, 360 माइनस 30, तो 10 360 माइनस ठीटा किसके एककोल होता है, माइनस 10 ठीटा के, ओके, तो यह माइनस 10 30 आ जाएगा, और 10 30 की वैलू देखो, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 10 30 की वैलू होती है, 1 अपॉन रूट 3, तो आपका एंसर आ जाएगा, प्लस किया है, that is, 10 360 माइनस ठीटा, is equal to minus 10 ठीटा, और फिर यहाँ पे लिख दीजे, 10 30 is equal to 1 अपॉन रूट 3, और साथी में, शुरुवात में भी आपको लिखना है, that is, 10 माइनस ठीटा, is equal to minus 10 ठीटा, चलो, इसको कर लो, फिर हम लोग करते हैं, 7 और 8 वाला, आईए गास, में 180 है, तो वालू नहीं चुन जोगी, और यह थर्ड कॉट्रेंट में आएगा, तो थर्ड में सिर्फ 10 पॉजिटीव होता है, तो एंसर आजएगा, minus 60, और 60 क्या होता है, cos 60 होता है, 1 upon 2, तो 60 हो जाएगा, minus 2, यहाँ पे लिख दो, that is, sec 180 प्लस ठीटा, is equal to minus sec ठीटा, औ cos minus ठीटा, cos ठीटा होता है, तो cos का ही तो यह भाई है, तो sec 855 यह भी हो जाएगा, अभी 855 है, तो 360 का multiple लेलो, ताकि थोड़ा जल्दी हो जाए, तो 720 प्लस 135 इसको लिख दो, तीक है, क्योंकि आप लोग 360 प्लस 360 प्लस 360 तीन बार करोगे, दो बार करोगे, तो आएगा, इ सिक 180 माइनस 45, है ना, क्योंकि 180 में से 45 घटाएंगे, तो हम लोगों को 135 मिलेगा, और सिक 180 माइनस ठीटा क्या होता है, हम लोग जानते हैं कि 180 माइनस ठीटा जो है, वो second quarternd में आएगा, second में सिर्फ साइन पॉजिटी होता है, तो यह होजाएगा, माइनस सिक 45, और सिक 45 की एलू, कॉस 45, वन अपन रूट टू, तो सिक 45 रूट टू, ओके, और फिर डॉट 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 करके, आप सारी प्रॉपर्टी यहां पे लिख दिए, यहां का प्रॉपर्टी है, और साथी में यहां पे लिखिए, सिक 360 प्लस ठीटा इस एक्वाल टू सिक ठीटा, और यहां पे लिखिए, that is, सिक, माइनस ठीटा इस एक्वाल टू सिक ठीटा, इसको कर लो, फिर हम लोग करते हैं, दो बच्चे हुए समस, आएए गाज, लास्ट को करते हैं, कॉस एक 780 है, तो मैं इसको बार बार कॉस एक 360 प्लस 420, फिर उसके बाद 420 आएगा, फिर 360 प लिख सकता हूँ, ति होजाएगा, कॉस एक 720 को लिख दीजे, 360 इन्टू 2, क्योंकि यह उसका मल्टीपल है, तो अब आप लोग यहां पे लगा सकते है, फार्मुला कॉस 360 प्लस ठीटा का, तो वो होता है, कॉस एक ठीटा की एक्वल, तो कॉस एक 60 आगया, कॉस एक 60 की वै 1, 1, 1, 0, तो 360 का मल्टीपल ढूंड़ो, 1,080, पहले इसको बाहर लिकर आओ, तो 10-θ, तो यह भी उसी का भाई है, तो यह माइनस गौट ठीटा होगा, ठीक है, और माइनस को आट, इसको लिख दो 1,080, प्लस 30, और 360 प्लस ठीटा क्या होता है, ठीटा ही होता है, तो माइन प्राबर्टी फिल करते हो, that is, cot 360 प्लस ठीटा is equal to cot ठीटा, आप लोग चाहो तो यहाँ पे एक इस्टेप और लिख सकते हो, कि माइनस कोट 360 इन्टू 3, प्लस 30, उसके बाद यह लिखो, ठीक है, चलो, चलो, शुरू करते है, क्या करना है, आपको बस वो टेबल याद रह अच्छी है, बाखी काम आपका easily हो जाएगा, देखो, cos pi प्लस एक्स, अच्छा, cos pi प्लस ठीटा क्या होता है, cos pi प्लस ठीटा किसके इक्वल होता है, minus cos ठीटा के, क्योंकि pi मतलब 180, और यह कौन से कॉर्डरेन में आएगा, यह second कॉर्डरेन में आएगा, second में सिर्फ sin positive हो cos minus theta होता है, cos theta, क्योंकि theta जो है, minus theta क्या है, fourth quadrant में आगा, fourth में सिर्फ cos positive होता है, तो यह cos x, फिर sin pi minus x किसके इक्वल होता है, sin pi minus x मतलब 180 minus theta, यह second quadrant में आएगा, ठीक है, second में sin positive होता है, और changes भी नहीं होगे, तो यह sin x होगा, फिर उसके बाद cos pi by 2 plus x, यह कौन से quadrant में आए minus sin x हो जाएगा, ठीक है, आपको बस formula याद रहना चाहिए, हम लोग LHS को solve कर रहें, यहां पर लिख दो LHS is equal to, और इसको हटा दो अभी, जो prove करना है, उसको बाद में लिखती है, चलो, eventually एक इस step मैंने मिस्स कर दिया है, यहां पर, तो minus cos x multiply by cos x हो जाएगा, minus cos square x upon sin x multiply by minus sin x x, तो minus minus कर जाएगा, तो cos upon sin किसके equal होता है, cot के equal होता है, square है तो square लगा दो, और हम लोगों का जो RHS था, वो भी तो cot square x था, therefore LHS is equal to RHS, कितना easy question है, बताओ, इसमें क्या difficult लग रहा है आपको, ठीक है, मैं आपको मार्कर से properties fill कर देता हूँ, यहां पे सब कुछ फिल करना ह को, cos, pi, plus x, जो होता है, वो equal होता है, minus cos x के, साती में, cos minus x, जो होता है, वो equal होता है, cos x के, और जो cos, pi by 2 plus x होता है, वो equal होता है, minus sin x के, इस अब फिल करके close कर दीजिए, आपका answer देखो सामने है, यहां पे भी लिख दो, that is, cos upon sin, cos theta upon sin theta is equal to होता है, cot theta, चलो, इस तरीके से इसको करना है, इसको कर लिए, फिर आम लोग करते हैं, सेकंड वाला, आइए गाइस, question number 2 करते हैं, इसे विला है, cos 3 pi by 2 plus 6, multiply by cos 2 pi plus 6, multiply by cos 3 pi by 2 minus 6, plus 4 2 pi plus 6, prove करो, ये equal है, 1, इतना छोटा सा number, इतना बड़ा सा question, ये अप्रूफ करते हैं, बस आप लोग वो allied angles वाला जो table है, व हम आपे लगाते चलो, क्योंकि उसके बाद आपका देखो answer मिल जाएगा, अच्छा, 3 pi by 2 मतलब 270, 270 plus theta किसके equal होता है, sin x के equal होता है, ठीक, और फिर cos 2 pi plus theta किसके equal होता है, 2 pi मतलब 180 degree, 180 ये second quadrant में आएगा, और ये change भी नहीं होगा थी, ये cos x के equal होगा, ठीक, इसको ऐसी रह आगे बढ़ो, cos 3 pi by 2 माइनस theta किसके equal होता है, ये 270 है, तो ये 10 में change होगा, और साथी में ये कौन से quadrant में है, ये हम लोगों का third quadrant में, तो sin भी positive रहेगी, फिर plus cos 2 pi plus x है, 2 pi plus x है तो ये किसके equal होगा, यहाँ पे आप लोग पहले lhs equal to, ठीक, lhs is equal to, और यहाँ से 1 हटा द करो, एक step मेरी बच गई, तो cos 3 pi by 2 माइनस x जो था, वो 10 x के equal होगा, और ये 360 प्लस theta तो उसी के equal होगा, तो cortex आ जाएगा यहाँ पे, ठीक, अभी यहाँ पे changes करो, sin x multiply by cos x ऐसे ही रहने दो, और यहाँ पे 10 x plus cortex है, इसको solve करो, 10 को लिख दो sin x upon cos x, है ना, और cot को लिख दो cos x upon sin x, एंसर देखो आपके सामने रहेगा, ठीक है, तो sin x multiply by cos x को अभी भी चलने दो, और यहाँ पे देखो cross multiply करो, तो यह इससे multiply हो जाएगा, तो यह हो जाएगा sin square x, यह इससे multiply होगा, तो यह हो जाएगा cos square x, और नीचे आ जाएगा cos x multiply by sin x, ठीक है, अगर मैं यहाँ bracket open करता हूँ, तो sin x into cos x multiply by 1 हो जाएगा, 1 upon cos x into sin x, यूगि sin square theta plus cos square theta 1 के इक्कोल होता है, देखो यह, यह कड़ गया, बचा क्या 1, RHS में क्या था 1, LHS में क्या आया 1, तो LHS is equal to RHS हो गया, खाली क्या किया हम लोगों ने हर एक value को रखा, cross multiply की आ गया, यह हम लोगों का 2.2 स से भी जादा easy है, बड़ तक जो हमको formula अच्छे से याद रहे, इसको कर लो, फिर हम लोग करते है third वाला, तो guys अगला question तो और भी जादा easy है, easy क्यों क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को सिर्फ values find करनी है, values find करके इसमें रखेंगे, तो आपका answer आ जाएगा, तो हमारे पा ठीक है, और 360 plus theta किसके equal होता है, तो sec 120 आ गया, फिर इसको 90 plus theta में लिख सकता हूँ, तो 90 plus 30 हो गया, और sec 90 plus theta जो होता है, वो किसके equal होता है, वो cos sec 30 के equal होगा, और साथी में यह negative भी रहेगा, क्योंकि यह second quadrant में आ रहे है, second में सिर्फ sin positive होता है, तो cos 30 value आई, sin 30 क्या होता है 1 upon 2, cos 30 क्या होगा, minus 2, ठीक है, खिसका answer है, sec 840 का, अभी हम लोग find करते है, cot minus 945 का, cot minus 945 को मैं क्या लिख सकता हूँ, cot, पहली यह बाहर आएगा, तो यह हम लोगों कहोड़ेगा, minus cot 945, ठीक है, पहला step, तो minus cot 945 होने के बाद, इसको हम लोग लिखते है, minus cot 720 plus 945 को क्या ल 25, ओके, तो यह minus cot 225 हो जाएगा, फिर 225 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 270 minus 45, और 270 minus ठीटा क्या होता है, cot 270 minus ठीटा, 270 है तो पहले यह change हो जाएगा, minus 10 में, और फिर उसके बाद 270 minus ठीटा मतलब यह third quadrant में है, तो यह positive रहने वाले, तो यहाँ पर answer आजेगा, minus 1, ठीक है, 840 का मिला minus 2, इसका answer मिला minus 1, अब find करते, sin 600, तो sin 600 को मैं ऐसा लिख सकता हूँ, sin 720 minus 120, फिर यहाँ पर मैं एक multiple करके लिख देता हूँ, 360 into 2 minus 120, ठीक है, 360 minus ठीटा किसके equal होता है, 360 minus ठीटा हम लोगों का minus sin ठीटा के equal होता है, और sin 120 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 90 plus 30, ओके, तो य equal हो जाएगा minus sin, और 90 plus 3, तो यहाँ लोगों का change होगा cost में, ठीक है, और साती में second quadrant में आ रहे है, तो यहाँ पर 30 तो आए गही, और साती में यह value negative मेरेगी, क्योंकि यहाँ negative है, वरना positive रहता, क्योंकि second वाले में sin का answer कैसा रहता है, positive रहता है, बट यहाँ negative वाले negative उठा पड़ा, तो cost 30 किसके equal होगा minus root 3 upon 2 के, तीक है, sin 600 की value मिल चुकी है, अभी हम लोग find करते है, 10 minus 690, चलो, तो 10 minus 690, चलो, इसकी value कैसे find करेंगे हम लोग, इसकी value find करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को बाहर निकालना पड़ेगा, तो यह होज़ेगा minus 10 690, फिर इसके बा minus 30, ठीक है, तो minus 10, 360 into 2, minus 30, फिर उसके बाद, 360 minus theta किसके equal होता है, ठीक है, 360 है तो chance तो होगा नहीं, बट यह minus भी नहीं आएगा, क्योंकि यह fourth coordinate में तो सिर्फ cost positive रहता है, तो यहाँ पे एक और minus आएगा, तो यह plus हो जाएगा, ठीक है, minus 10 theta आएगा, तो plus 10 30 हो जाएगा, 10 30 की value 1 upon root 3, सबकी value मिल चुकी है, अब यहाँ पे हम लोग LHS लेते हैं, तो by taking LHS, LHS में क्या दिया है, सेक 840, multiply by cot, minus 945, plus sin 600, multiply by 10, minus 690, हर एक की value put कर दो, यह क्या है, हम लोगों का यह है, minus 2, cot 45 क्या है, minus 1, plus sin 690, इसके equal है, sin 600, minus root 3 upon 2 के, minus root 3 upon 2, multiply by 10 minus 691 upon root 3 के equal है, चलो रहने तो, अब यह minus 2 into minus 1, यह plus 2 हो जाएगा, फिर यह minus root 3 upon 2 root 3 हो जाएगा, ठीक, cross multiply करेंगे, तो यह हो जाएगा, 4 root 3 minus root 3 upon 2 root 3, कैसे हुआ, हम लोगों ने just cross multiply किया, इसको 2 2 जा 4 root 3, 1 root 3 जा root 3, और 1 2 root 3 जा 2 root 3, और फिर उपर देखो root 3, हम हम लोग common ले ले लेते हैं, तो अंदर बचेगा, 4 minus 1 और रीचे बचा है, 2 root 3, root 3, root 3 कट गया, answer है, 3 upon 2, RHS में क्या था, 3 upon 2, LHS में क्या मिला, 3 upon 2, तो LHS is equal to RHS and prove, बहुत यहादा easy है, अगर आपको table यहादे, तो यह आपको लिए कुछ भी नहीं है, ठीक, इसको कर लो, फिर हम लोग करते हैं, 4th वाला, guys यह जो 4th वाला question है ना, इससे easy question आपको कहीं नहीं मिलेगा, बस देखो क्या करना है, सबसे पहले हम लोग LHS ले ले लेते हैं, ठीक, अब की बार step नहीं बचाएंगे, तो यह जाएगा, cos 1, 90 minus x, multiply by sin, 180 minus x, सबसे पहली बात है, जब ऐसे questions आपके सामने आयने, तो घबडाया मत करो, बिल्कुल भी, सबसे पहले logic लगाया करो, कि आखी logic कौन से लग सकता है, कौन से exercise से आया है, कौन सब formula लगेगा, यह सब सोचा करो, यह मत सोचा करो, कि मैं इसको नहीं कर पाऊंगा, कैसे नहीं कर पाऊंगे, आपने अगर practice की है तो आप सब कुछ कर सकते हो, ठीक है, तो negative feeling मत लाया करो, चलो, कौस एक 90 माइनस ठीटा, 90 है तो यह सेक में change होगा, फिर उसके बाद 90 माइनस ठीटा यह आएगा, फस्ट कौडरेंट में हर कोई positive रहता है, ठीक है, चलो, sin 180 माइनस ठीटा है, ठीक है, यह second कौडरेंट में तो सिर्फ कॉस पॉजिटीव रहता है, फिर सेक 180 प्लस ठीटा, सेक 180 प्लस ठीटा यह थर्ड कॉडरेंट में आएगा, तो यह हो जाएगा, माइनस ठीट एक स, जो कि थर्ड में सिर्फ 10 positive रहता है, multiply by 10 90 प्लस ठीटा, यह किसके एकोल हो जाएगा, यह माइनस कॉड एकोल ह कड़ गया, उपर बचा minus 1, नीचे बचा minus 1 into minus 1, तो answer आएगा minus 1 upon minus 1, minus minus कड़ गया, तो answer आएगा 1, RHS में क्या था 1, LHS is equal to RHS, कितना simple question है, इससे simple question आपको नहीं मिलेगा, बस आपको table याद रहना चाहिए, table याद नहीं है, तो आप मेरा वीडियो देखलो basic वाला, उससे आएगा, question number 5 करते हैं, question number 5 में थोड़ा सा दम है, ठीक है, but easy है, चलो, सबसे पहले हम लोग यह लिचेस को ले लेते हैं, यहापे में को जगा कम पढ़ सकती है, क्योंकि यह सम थोड़ा सा लंबा जाएगा, easy है, सिर्फ लंबा जाएगा, तो मैं directly शुरू करता हूँ, यह तो q है न, इसको whole में ले लो, ठीक है, sin pi plus x whole q, multiply by 6, pi minus x square, ठीक है, ब्रेकेट के बाहर लगा दोगे तो क्या होगा, थोड़ा proper हो जाएगा, वरना हम लोग directly वह आला formula नहीं यूज़ कर सकते, चलो, नीचे, cos, pi by 2 plus x square, multiply by sin pi minus x, multiply by cos x minus x square, चलो, आब हम लोग put कर सकते, sin pi plus x, किसके equal होता है, यह equal होगा, sin, minus sin, ठीक है, pi plus x कौन से coordinate में आएगा, third coordinate में, तो यह minus में हो जाएगा, क्योंकि third में सिफ 10 positive होता है, तो minus sin cube x आएगा, फिर से pi minus x किसके equal होगा, 180 minus theta, ठीक है, 180 minus theta मतलब यह second coordinate में रहेगा, तो यह हम लोगों का minus, square x हो जाएगा, आगे बढ़ो, 10 2 pi minus x, मतलब 360 minus theta, तो वहाँ पे तो minus 10 x हो नहीं वाले, अपन, अपन में को है, pi by 2 plus x, 90 plus theta, तो यह सबसे पहले change रहेगा, sin square, और 90 plus theta है, तो यह मतलब second quadrant में तो value positive रहेगी, तो इसके बाद sin pi minus x, मतलब 180 minus theta, यह भी second quadrant में आएगा, बट यहीं रहे जाएगा, sin x, ठीक है, cos 1 minus x, यह minus cos 1 square x हो जाएगा, तो यह minus minus b plus हो जाएगा, तो नीचे क्या आएगा, उपर आएगा sin square x, यह minus minus b यहीं पर काट दो जंजट न रहे, upon cos 2 square x, multiply by 10 x, अच्छा, यह sin upon cos 2 किसी के equal नहीं होता है, cos 1 upon 6 हम लोगों का cot के equal होता है, ठीक है, cot किसके equal होता है, cos 1 upon 6 के, बट यहाँ पर क्या है, 6 upon cos 1 है, तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, 1 upon cot square x, multiply by 10 x, और हम लोग जानते, 1 upon cot equal होता है, 10 के, तो 10 square x multiply by 10 x, तो एंसर आजेगा, 10 cube x, rhs में क्या आता, 10 cube x, lhs में क्या आया, 10 cube x, therefore lhs is equal to rhs, कितना simple है, ठीक है, कुछ भी आड़ नहीं है, बस आपको table याद रहना चाहिए, value put करो, यहाँ पर थोड़ा सा logic लगा है, बस यहाँ पर ही थोड़ा सा difficulty आ सकती है, बाकी easy है, practice करोगे तो सब हो जाएगा, ठीक है, इसको कर लो, फिर हम लोग करते हैं, last question करते हैं, last question में cos theta plus sin 270 plus theta minus sin 270 minus theta cos 180 plus theta equal 0 के, ठीक है, तो हम लोग सबसे पहले lhs उठा लेते हैं, तो lhs is equal to cos theta plus sin 270 plus theta, आप लोग अपने दिमाग में चलाते रहों कि sin 270 minus theta क्या हो जाएगा, 270 plus theta क्या हो जाएगा, ठीक है, ताकि फटा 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 एंसर आपके आती जाएं, तो cos theta तो ऐसी रहेगा, sin 270 plus theta, 270 है तो सबसे पहले यह cos में चेंड़ जाएगा, और यह fourth quadrant में है, तो यह negative रहने वाला है, क्योंकि sin का एंसर कैसा रहते है, negative रहते है, तो यह minus cos theta हो गया, इसको bracket में कर दो एक, फिर minus, sin 270 minus theta किसके equal हो जाएगा, तो 270 minus theta किदर आता है, यह third quadrant में आते है, third में भी negative रहेगा, तो minus cos theta हो गया, फिर plus, यह किसके equal होगा, cos theta minus cos theta, यह minus minus plus हो गया, यह minus plus minus हो गया, cut गया, cut गया, answer है 0, ठीक है, इसको ऐसा भी लिख सकते हो, 0 plus 0 is equal to 0, RHS में क्या है, 0, LHS में क्या है, 0, LHS is equal to RHS, बहुत ही easy है, थोड़ा सा practice करोगे, तो आप लोग हरे questions को properly कर पाओगे, अगले lecture है मिलेंगे, तो हम लोग practice at 3.3 solve करेंगे, पहले उसके basic को, फिर हम लोग दो पार्ट में उसको भी solve करेंगे, चलिए मिलते हैं अगले lecture में,